नमस्कार, मैं सिमरनजीत सिंह Bihari news से। पिछले चौदह साल से बिहार पर लगातार राज करती आ रही nitish kumar की पार्टी को अब राष्ट्रीय पार्टी का भी दर्जा मिल सकता है। हाल ही में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव के साथ साथ अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा के भी चुनाव हुए, जहां nitish kumar की पार्टी जनता दल यूनाइटेड को बहुत ही शानदार सफलता हासिल हुई है। बिहार और नागालैंड के बाद पूर्वोत्तर का अरुणाचल प्रदेश तीसरा ऐसा प्रदेश है जहां JDU ने कमाल कर दिखाया है। इस राज्य के विधानसभा में खाता खोलने के साथ साथ बेहतरीन प्रदर्शन करने के बाद JDU तेजी से राष्ट्रीय पार्टी बनने की ओर बढ़ चली है। अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा की कुल साठ सीटें हैं, जिनमें भाजपा को इकतालीस और JDU को सत्रह सीटों पर जीत हासिल हुई है। आपको यह भी बताना हम जरूरी समझते हैं कि पूर्वोत्तर के इस राज्य में भाजपा और JDU ने अलग अलग चुनाव लड़ा था, जबकि बिहार में इन दोनों दलों का गठबंधन है और दोनों मिलकर राज्य में सरकार चला रहे हैं। हालांकि केंद्र में बनी नवगठित नरेंद्र मोदी सरकार में nitish kumar की पार्टी की कोई हिस्सेदारी नहीं है। बिहार में JDU के कुल सत्तर विधायक हैं, जबकि नागालैंड में भी JDU ने खाता खोल लिया है, वहां भी उनके एक विधायक हैं। तो इसके साथ ही अरुणाचल प्रदेश में भी सत्रह सीटें जीत लेने के बाद जनता दल यूनाइटेड अब राष्ट्रीय पार्टी की रेस में आ चुका है। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि किसी भी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल का दर्जा पाने के लिए इन तीन शर्तों में से किसी एक शर्त को पूरा करना होता है। नंबर एक, कोई भी पार्टी अगर देश के अलग अलग तीन राज्यों में से कम से कम दो प्रतिशत सीटें जीत जाती है। नंबर दो, कोई भी पार्टी लोकसभा की चार सीटों के अलावा लोकसभा या विधानसभा के चुनाव में चार अलग अलग प्रदेशों में छह प्रतिशत या उससे अधिक वोट प्राप्त करती है। या तीसरा नंबर, कोई भी पार्टी चार अलग अलग राज्यों में अगर क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता रखती है तो भारत का निर्वाचन आयोग उसे राष्ट्रीय दल का दर्जा देता है। धन्यवाद।